नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel online exam mission पर। दोस्तों, हम लोग यहाँ पर उत्तर प्रदेश स्पेशल को यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, यहाँ पर टेस्ट लगाएंगे और आप लोग बुकों के माध्यम से इसका थ्योरी पढ़ते रहिएगा, ठीक है। ये बुक आपकी परीक्षा वाणी है, मार्केट में है, उसे ले भी सकते हैं। और हम लोग यहाँ पर इसका टेस्ट सॉल्व करेंगे। और यहाँ पर हमारा कह सकते हैं कि छोटी सी पहल है कि जो बच्चे गांव देहात में जहाँ पर कोचिंग कह सकते हैं सुविधाएं नहीं हैं, और इस समय तो आप देख सकते हैं कि ऐसी स्थिति है, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में आप लोगों की घर तक फ्री शिक्षा हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं अपने चैनल के माध्यम से। और अपना जो चैनल है Dev Gk Tricks, इसमें आपको हिंदी जी और आपकी कह सकते हैं जीके जीएस भी मिलती है और UP स्पेशल भी आपको यहाँ पर देख सकते हैं प्रोवाइड कराई जा रही है। तो आप लोग चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सपोर्ट करिए, लाइक भी करिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखना है कि आप लोगों की UP gk कितनी कंप्लीट है। चलिए यहाँ पर आपका पहला प्रश्न है कि निम्न में से प्रदेश का कौन सा जनपद उत्तराखंड, हरियाणा तथा हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा बनाता है। इसका हमने मास्टर वीडियो भी बनाया है, तो आप देख भी सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं उत्तराखंड, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा जो बनाता है वो आपका कौन सा है। चलिए यहाँ पर जवाब हो जाएगा ऑप्शन, जवाब देख लीजिए यहाँ पर ऐसा आपका जो सहारनपुर है, एक सहारनपुर है जनपद जो उत्तराखंड के साथ, हरियाणा के साथ और हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा बनाता है। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपका दिया गया है, क्षेत्रफल के घटते क्रम में सही विकल्प का चयन करना है। यहाँ पर क्षेत्रफल के घटते क्रम में पूछा गया है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि राजस्थान सबसे बड़ा है, फिर मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि लखनऊ की सीमा किसे स्पर्श नहीं करती। चलिए यहाँ पर, चलिए खाने के बाद डकार आती है। चलिए लखनऊ की सीमा किसे स्पर्श नहीं करती, तो यहाँ पर आपका बलिया, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा बलिया, ठीक है। देखिए लखनऊ की सीमा उन्नाव से मिलती है, हरदोई से, बाराबंकी से, लेकिन बलिया से नहीं मिलती है। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। चलिए यहाँ पर पश्चिम में कौन सी नदी काफ़ी हद तक आपके उत्तर प्रदेश की सीमा निर्धारित करती है, तो यहाँ पर देख सकते हैं पश्चिम एक नदी है जो देखा जाए तो आपके कह सकते हैं आपके उत्तर प्रदेश की सीमा निर्धारित करती है। ये आपकी कौन सी है, चंबल, केन, गंगा, यमुना। कौन सी? तो पश्चिम की बात किया है ना, तो पश्चिम में आपकी अपनी की यमुना हो जाएगा। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के भाबर क्षेत्र में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? उत्तर प्रदेश के भाबर क्षेत्र में किस प्रकार की मृदा, मृदा पाई जाती है? याद रखिएगा जो भाबर क्षेत्र है, भाबर में कंकरीली और पथरीली आपकी मृदा पाई जाती है, बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है?
तो यहाँ पर सबसे कम वर्षा, सबसे कम वर्षा कहाँ होती है आपके, याद रखिए आपके मथुरा में होती है, ठीक है, ये पश्चिम क्षेत्र में है। और वही आपके पूर्व क्षेत्र में जो आपका है, आपके उत्तर के पूर्व क्षेत्र में, वहाँ पर आपको देखने को ज़्यादा बारिश मिलेगी, ठीक है। लेकिन सबसे कम आपकी कहाँ होती है, मथुरा में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न जिलों का उत्तर से दक्षिण सही क्रम, ये भी क्वेश्चन आपको पूछा जाता है, उत्तर से दक्षिण, ऊपर से नीचे के क्रम में देखा जाए तो जिले कौन कौन से आपके यहाँ पर पड़ेंगे। तो सबसे ऊपर सिद्धार्थनगर है, तो ऑप्शन यही आपका हो गया, संत कबीर नगर, अंबेडकर नगर और संत रविदास नगर। तो सिद्धार्थ नगर, संत कबीर, अंबेडकर और संत रविदास, ये आपको मिलते हैं जो कि उत्तर से दक्षिण के क्रम में आपको मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्न नगरों का भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से सही घटता क्रम क्या है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये आपका है घटता क्रम। तो वाराणसी काफ़ी, गौतम बुद्ध, बागपत, भदोही। यहाँ पर देखिए डी नंबर वाराणसी है, फिर गौतम बुद्ध भी, बागपत भी, भदोही, है ना। तो यहाँ पर देख सकते हैं घटता क्रम यहाँ पर आपको मिलेगा जो कि क्षेत्रफल के हिसाब से वाराणसी बड़ा है, फिर गौतम बुद्ध, फिर बागपत, भदोही, मतलब भदोही आपको छोटा देखने को मिलेगा, ठीक है। अगला है प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है। प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो अभी देखो सबसे कम आया था मथुरा में, सबसे ज़्यादा कहाँ होगी, जो आपके पूरब क्षेत्र में होंगे। पूरब क्षेत्र में आपका बसा है आपका गोरखपुर, तो गोरखपुर ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगला है निम्न में से कौन सा क्षेत्र के बढ़ते क्रम की दृष्टि से सही है। देखिए यहाँ पर क्षेत्रफल के बढ़ते क्रम पूछा है और बढ़ते क्रम से यहाँ पर जो आपका हो जाएगा, देखो गौतम बुद्ध नगर है, फिर बाराबंकी, फिर मिर्जापुर, सोनभद्र। ये थोड़ा सा आपके लिए टफ पड़ता है क्योंकि छोटे छोटे ज़िलों को याद करना काफ़ी कठिन होता है। इसी के लिए हम आपसे बोलते हैं कि आप लोग बुकों का सहारा ज़रूर करिएगा। हाँ, एक नॉर्मल एग्जाम देने जा रहे हैं आप, पुलिस, जेल वार्डन, है ना, और Lekhpal, आपके कह सकते हैं B.Ed Entrance exam, ऐसे एग्जामों में तो आपको इस तरह से क्वेश्चन थोड़ा कम ही मिलेंगे, लेकिन हाई लेवल जैसे पहुंचते हैं आपके UPPCS, BO, है ना, खंड शिक्षा अधिकारी, ऐसे एग्जामों में आपको थोड़ी बारीकी से पढ़ना पड़ता है। इसीलिए हम आपको ये बुक पढ़ा रहे हैं जिसमें से छोटे से लेके आपके बड़े कंपटीशन फाइट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोनभद्र जिले को स्पर्श करती है। तो सोनभद्र जिले को स्पर्श करते हैं कौन? तो सबसे पहले बात आती है सोनभद्र। सोनभद्र को बिहार भी स्पर्श करता है और आपका मध्य प्रदेश। बिहार से झारखंड अलग हुआ और एमपी से छत्तीसगढ़, तो दो ये हो गए, दो ये हो गए, चार हो गए। तो यहाँ पर ग्यारह का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र आद्यकल्प की प्राचीनतम शैलों से निर्मित है? अर्थात उत्तर प्रदेश का ऐसा क्षेत्र जो प्राचीनतम शैलों से निर्मित है, ये जो आपका निर्मित है वो आपका कौन है? बुंदेलखंड। ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा। निम्न में से किससे उत्तर प्रदेश की सीमा नहीं लगती है? उत्तर प्रदेश की सीमा नहीं लगती है, किससे नहीं लगती? देख लीजिए, और राजस्थान से मिलती है, हरियाणा से, पंजाब से नहीं मिलती है भाई, ठीक है। तेरह का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। और याद रखिएगा कभी कभी ऑप्शन बोल देते हैं इनमें से कोई नहीं, तो इनमें मत लगा दीजिए, पहले सोच लीजिए, समझ लीजिए, थोड़ा सा मैप का भी प्रयोग करिए, तभी आपको कंप्लीट होगा। यहाँ पर पंजाब की सीमा नहीं लगती है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा का क्षेत्र है, सर्वाधिक वर्षा का क्षेत्र, तो सर्वाधिक वर्षा क्षेत्र होता है वो आपके तराई क्षेत्र में होता है। ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा, तराई क्षेत्र हो जाएगा, ठीक है। निम्न से सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? आप देख लीजिएगा, सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला आपका जिला जो कौन है, और सर्वाधिक क्षेत्रफल जिला आपका लखीमपुर है, याद रखिएगा, ठीक है। लखीमपुर हो गया, आपकी सोनभद्र, सीतापुर, हरदोई, है ना। सबसे बड़ा आपका लखीमपुर खीरी है और काफ़ी दृश्य अच्छा है यहाँ पर। अगर गए हों या आप यहाँ से हैं तो आप लोग ज़रूर कमेंट करिएगा, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत के राज्यों में स्थान, तो भारत के राज्यों में स्थान जो आपका है वो आपका कौन सा है? चतुर्थ स्थान है, जो आपको हमने पहले ही प्रश्न बताया था कि किस प्रकार से चौथे स्थान में आपका यूपी आता है क्षेत्रफल में। अगला क्वेश्चन है, निम्न से किस जिले को अंतर्राष्ट्रीय सीमा स्पर्श नहीं करती है? अर्थात ऐसा कौन सा जिला है जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा स्पर्श नहीं करती है आपके यहाँ पर नेपाल को? तो यहाँ पर आपका जो जवाब हो जाएगा वो आपका हो जाएगा यहाँ पर बलरामपुर, श्रावस्ती, पीलीभीत और बस्ती। बस्ती नहीं करता है, ठीक है, बस्ती नहीं करता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं, निम्न जिलों में से क्षेत्रफल में सबसे छोटा जिला, सबसे छोटा जिला यहाँ पर पूछा गया है भाई अठारह नंबर। तो अठारह नंबर में निम्न जिलों में सबसे छोटा जिला जो आपका है ये आपका है वाराणसी, ठीक है, वाराणसी। अठारह का ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल के हिसाब से। अच्छा, यहाँ पर एक क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है सबसे बड़ा जिला, तो सबसे इनके हिसाब से जनसंख्या आपकी देखा जाए तो आपकी इलाहाबाद में देखने को मिलती है, है ना। यहाँ पर सबसे छोटा क्षेत्रफल के हिसाब में पूछा है वाराणसी हो जाएगा। चलिए, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल, जो क्षेत्रफल है देश के कुल क्षेत्रफल का कितना है, तो ये आपका है उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का है सात दशमलव तीन प्रतिशत। उन्नीस का ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगला है निम्न से किस देश की सीमाएं उत्तर प्रदेश से मिलती हैं? तो आपके उत्तर प्रदेश में जो सीमाएं मिलती हैं तो वो किस देश के साथ हैं? तो अभी हमने बताया नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं और यूपी के साथ ऐसे आपके जिले हैं जो आपके नेपाल को स्पर्श करते हैं। निम्न से किसे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर के बत्तीसवें और उत्तर प्रदेश के आठवें जिले के रूप में शामिल किया गया है? UPP का पॉपुलर क्वेश्चन है। और यहाँ पर देख सकते हैं आठवें जिले के रूप में जो शामिल किया गया एनसीआर में वो आपका है शामली जिला, ठीक है। ऑप्शन राइट आपका इक्कीस का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा कौन सा, ए नंबर, या आपकी बत्तीसवें नंबर का और आठवें जिले के रूप में शामिल किया गया है, ठीक है। अगला उत्तर प्रदेश की सीमा भारत के कितने राज्यों से स्पर्श करती है, कितने राज्यों से पूछ लिया है, तो याद रखिए कितने राज्य हो जाएंगे, तो यहाँ पर कितने राज्यों से मिलती है? तो वैसे देखा जाए तो आपके आठ राज्य हैं और एक केंद्र शासित प्रदेश है, तो इसके हिसाब से आपका डी नंबर हो जाएगा नौ। अगला है निम्न से किस जिले को सीमा नेपाल से लगती है, अर्थात किस जिले की सीमा नेपाल से लगती है? अभी ऑप्शन में आए भी थे, तो महाराजगंज आपका है जो कि आपके कहाँ से, आपके नेपाल से अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है, बी नंबर। निम्न में से कौन सा जिला बुंदेलखंड क्षेत्र का है? और देखिए क्वेश्चन आपको हाँ मिलेंगे जो कि 2019 तक के हैं, है ना। तो यहाँ पर बुंदेलखंड क्षेत्र का जो आपका हिस्सा है वो आपका कौन सा हो जाएगा, ये क्षेत्र है, ये आपका हो जाएगा ऑप्शन राइट, बिल्कुल सही है, सी नंबर महोबा क्षेत्र, ये आपकी बुंदेलखंड क्षेत्र का हिस्सा है। तो इस प्रकार से हमने इस वीडियो में आपका सॉल्व किया है, जो कि काफ़ी अच्छे प्रश्न आपके थे। यहाँ से क्वेश्चन आपको नॉर्मल एक दो देखने को मिल ही जाते हैं, ठीक है। और डेली के डेली इसी प्रकार से हम लोग टेस्ट सॉल्व करेंगे और इस प्रकार से पूरी UP के भी कंप्लीट करेंगे, ठीक है। आप लोग वीडियो लाइक करिए, शेयर करिए और साथ में हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। हमने आपको बता भी दिया है हमारे दोनों चैनल है ना, Dev Gk Tricks और ऑनलाइन एग्जाम मिशन, जरूर सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद, जय भारत।